नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे शिक्षकों की होगी भर्ती। Jharkhand के प्रारंभिक विद्यालयों में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे शिक्षक बहाल होंगे। जिलावार शिक्षकों के पदों की यूनिट तय कर दी गई है। अब शिक्षकों के इन पदों को जिलावार रोस्टर क्लियरेंस के लिए भेजा जाएगा। रोस्टर क्लियरेंस होने के साथ शिक्षकों की नियुक्ति के लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की अधियाचना भेज दी जाएगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को इस पर अपनी मंजूरी दे दी है। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में पचास हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। इसमें पहले चरण में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे सहायक आचार्य नियुक्त किए जाएंगे। इसके बाद Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन होगा। इसका रिजल्ट आने के बाद दूसरे चरण में चौबीस हज़ार चार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। शिक्षा विभाग प्रारंभिक स्कूलों में सहायक आचार्यों की नियुक्ति के लिए अधियाचना जेएसएससी को भेजेगा। नेत्रहीन दुष्कर्म पीड़िता का गर्भपात सुरक्षित नहीं, रिम्स। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में एक नेत्रहीन दुष्कर्म पीड़िता के गर्भपात को लेकर रांची रिम्स की ओर से रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पीड़िता का 28 सप्ताह का गर्भ है, ऐसे में गर्भपात कराना सुरक्षित नहीं है। हालांकि बच्चा स्वस्थ है। इस दौरान सरकार की ओर से कहा गया है कि पीड़िता को रामगढ़ के सुधार गृह में भेजने की योजना है। पीड़िता के अधिवक्ता शैलेश पोदार ने कहा है कि पीड़िता का बच्चा होने पर उसका देखभाल कौन करेगा। इस पर अदालत ने सरकार और पीड़िता के अधिवक्ता को साथ बैठक समाधान निकालने को कहा। मामले में अगली सुनवाई 14 सितंबर को होगी। कृषक मित्रों की राज्यव्यापी हड़ताल शुरू। कृषक मित्रों को लेकर सोमवार को हुई सरकार की उच्च स्तरीय बैठक के बाद कृषि मंत्री ने प्रोत्साहन राशि बढ़ोतरी घोषणा की है, लेकिन मांग के अनुरूप घोषणा न होने पर राज्य भर के कृषक मित्र मंगलवार से हड़ताल पर चले गए। पूरे राज्य में कृषक मित्रों ने सरकार का पुतला फूंककर नाराजगी जताई है। बता दें कि कृषक मित्र 10 साल से मानदेय लागू करने की मांग कर रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष शशि कुमार भगत ने कहा है कि सरकार कृषक मित्रों की हमेशा अनदेखी कर रही है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री ने विधानसभा में विधायकों और मंत्री की उपस्थिति में कृषक मित्रों को चार हजार रुपये देने की बात कही थी, लेकिन उन्होंने प्रतिवर्ष मात्र दो हजार रुपये प्रोत्साहन राशि बढ़ाने की घोषणा की है। ऑक्टोपस अभियान के दौरान लातेहार के बुढ़ा पहाड़ में पुलिस नक्सली मुठभेड़। लातेहार के बुढ़ा पहाड़ पर ऑक्टोपस अभियान के दौरान नावाटोली जंगल में पुलिस व नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ मंगलवार की सुबह 10 से 11 बजे के बीच हुई है।
इस मुठभेड़ में दोनों तरफ से काफ़ी गोली चली। बूढ़ा पहाड़ पर हुए मुठभेड़ की गोली की आवाज़ बूढ़ा पहाड़ के सटे तीसिया और कजरूम गांव तक सुनाई पड़ी। पुलिस को भारी पड़ता देख नक्सली जंगल की ओर निकले। मुठभेड़ के बाद पुलिस ने सर्च अभियान चलाया। बता दें, लातेहार एसपी अंजनी अंजन ने मुठभेड़ की पुष्टि करते हुए बताया कि बुढ़ा पहाड़ को खाली कराने के लिए माओवादियों के खिलाफ ऑक्टोपस अभियान चलाया जा रहा है। एमजीएम हॉस्पिटल के बर्न यूनिट में घुसा बारिश का पानी। जमशेदपुर शहर में जब भी तेज बारिश होती है तो एमजीएम अस्पताल के बर्न यूनिट में भर्ती मरीजों की सांस फूलने लगती है। इसका मुख्य कारण है बारिश होने के कारण वार्ड में पानी भर जाना, जिससे मरीजों को परेशानी होती है। मंगलवार को तेज बारिश के कारण बर्न वार्ड में लबालब पानी भर गया। नाली का पानी बर्न वार्ड के गेट से अंदर तक लबालब भर गया। इस संबंध में विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर ललित मिंज ने बताया है कि इसको लेकर कई बार अधीक्षक सहित विभाग को भी इसकी जानकारी दी गई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। Burn unit critical care unit होता है, इसमें पानी भरने एवं गंदगी होने से मरीजों को इन्फेक्शन होने का भी डर है। Jharkhand कैबिनेट की अहम बैठक में 1932 खतियान पर हो सकता है फैसला। Jharkhand सरकार के मंत्री और विधायक विभिन्न मौकों पर Jharkhand में पहचान का आधार 1932 के खतियान को बनाने की बात कह रहे हैं। बुधवार को हेमंत सोरेन सरकार के कैबिनेट की बैठक में इस विषय पर चर्चा होने की पूरी संभावना जताई जा रही है। हालांकि अभी तक 1932 खतियान को लागू करने का कोई प्रस्ताव तैयार नहीं किया गया। माना जा रहा है कि हेमंत सोरेन सरकार पुख्ता तैयारियों के आधार पर ही कोई प्रस्ताव लाएगी। ऐसा कोई प्रस्ताव कैबिनेट की बैठक में अंतिम समय में ही आ सकेगा। बता दें, बुधवार को प्रस्तावित कैबिनेट की बैठक को लेकर तैयारियां पूरी हो गई है। सूत्रों के अनुसार दो दर्जन के करीब प्रस्ताव स्वीकृति के लिए मुख्यमंत्री कार्यालय में भेजे जा चुके हैं। हावड़ा नई दिल्ली के बीच सौर ऊर्जा से दौड़ेगी ट्रेनें। हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग के ग्रैंड कार्ड सेक्शन पर जल्द यात्री ट्रेनें सौर ऊर्जा से दौड़ेगी। इसके लिए ट्रैक के किनारे पड़ी अपनी गैर उपयोगी जमीन का रेलवे इस्तेमाल करेगा। इस जमीन पर सोलर प्लांट लगेंगे। यहाँ सूर्य की धूप से बिजली उत्पादन होगा। धनबाद रेल मंडल के प्रधान खंता से बंधुआ स्टेशन के बीच 200 किलोमीटर के इलाके के 50 किमी में कई स्पॉट पर रेलवे ट्रैक के किनारे सोलर प्लांट लगेंगे। प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी railway energy management corporation limited company को सौंपी गई है।
dumka के किशोरी की बहन ने ठुकराई चतुर्थ वर्ग की नौकरी। पेट्रोल डालकर जलाई गई dumka की बेटी की बड़ी बहन ने उपभोक्ता फोरम में चतुर्थ वर्ग पद की नौकरी को ठुकरा दिया है। मंगलवार को उसने उपायुक्त से मिलकर नियुक्ति पत्र वापस लेने का अनुरोध किया। इसके बाद उसे राजकीय पुस्तकालय में कंप्यूटर ऑपरेटर पर नौकरी दी गई। किशोरी की मौत के बाद जिला प्रशासन ने उसकी बड़ी बहन को नौकरी का आश्वासन दिया था। रविवार को विधायक बसंत सोरेन ने आवास पर जाकर अपने हाथों से नियुक्ति पत्र दिया था। उस समय परिवार के लोगों ने नियुक्ति पत्र को गौर से नहीं पढ़ा। सोमवार को जब पत्र पढ़ा तो उसमें चतुर्थ वर्ग के पद पर नौकरी का उल्लेख देखकर घर के लोग अवाक रह गए। घर वालों का कहना था कि प्रशासन को इस तरह से नहीं करना चाहिए था। गिरिडीह में राह चल रही दो छात्राओं को किया अगवा। गिरिडीह के बिरनी थाना क्षेत्र स्थित पलौजिया प्लस टू स्कूल के पास मंगलवार को एक ही गांव की दसवीं में अध्ययनरत दो छात्राओं का अपहरण कर लिया गया। अपहर्ता उन्हें बोलेरो में लेकर जा रहे थे, तभी छात्राएं चिल्लाने लगी। इस दौरान बच्चियों का शोर सुनकर ग्रामीणों ने वाहन का पीछा किया और उसे मझिला डीह गांव के पास घेर लिया। हालांकि मौका पाकर अपहर्ता वाहन को छोड़कर फरार हो गए। इधर घटना की जानकारी पाकर बिरनी थाना की पुलिस मौके पर पहुंची और छात्राओं तथा ग्रामीणों से घटना की जानकारी ली। मुसीबत में फंसते वक्त आदिवासी कार्ड खेलता है सोरेन परिवार, बाबूलाल मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मंगलवार को सोरेन परिवार पर बड़ा हमला बोला। बाबूलाल मरांडी ने बताया कि सोरेन परिवार के पास कुल 250 करोड़ की 108 परिसंपत्तियां हैं। इसमें से महज 33 की जानकारी सोरेन परिवार के सदस्यों ने अपने चुनावी हलफनामा और आयकर विभाग को दी है। बाबूलाल ने कहा है कि सीबीआई व आयकर विभाग ने लोकपाल को जो रिपोर्ट दी है उसमें सोरेन परिवार की ऐसी बयासी संपत्तियों की जानकारी दी है। शिबू सोरेन ने अपनी संपत्ति दो करोड़ बताई है, लेकिन उनकी संपत्ति चौंतीस करोड़ से अधिक मिली है। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि दिल्ली हाई कोर्ट में लोकपाल के केस में जो हल्फनामा सोरेन परिवार ने दिया, उसी हल्फनामा में सीबीआई की पूरी रिपोर्ट भी संलग्न है। Jharkhand के आठ जिलों में फाइलेरिया रोधी दवाएं। राज्य सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने कहा है कि Jharkhand सरकार लिम्फेटिक फाइलेरिया हाथी पांव के उन्मूलन के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है। इसी के फलस्वरूप राज्य सरकार द्वारा 16 से 30 सितंबर तक राज्य के आठ फाइलेरिया प्रभावित जिलों लोहरदगा, हजारीबाग, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, खूंटी और रांची में फाइलेरिया रोग के उन्मूलन के लिए मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। इसमें कोरोना के दिशा निर्देश के अनुसार शारीरिक दूरी, मास्क और हाथों की साफ सफाई का अनुपालन करना है। मंगलवार को अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य की अध्यक्षता में मीडिया संवेदनकरण कार्यशाला का आयोजन किया गया।
Jharkhand के तीन जिलों में पशुओं में लंपी वायरस जैसे लक्षण। Jharkhand सरकार ने तीन जिलों रांची, देवघर और चतरा में मवेशियों में गांठ जैसे लक्षण पाए जाने से चिंतित Jharkhand सरकार ने मंगलवार को पशुपालन विभाग के अधिकारियों को सतर्क रहने को कहा। हालाँकि अभी तक जिलों से गोजातीय पशुओं की वायरस संक्रमण से मौत की खबर नहीं आई है। मवेशियों में लंपी वायरस जैसे लक्षणों के बीच Jharkhand में अफ्रीकी स्वाइन बुखार की पृष्ठभूमि में एक हज़ार से अधिक सूअरों की मौत भी हो गई है। आंदोलनकारियों को संशोधित बकाया पेंशन की मांग। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के संस्थापक पुष्कर महतो ने राज्य सरकार से मांग की है कि दुर्गा पूजा से पूर्व Jharkhand आंदोलनकारियों के संशोधित पेंशन राशि के बकाया का व नए अधिसूचित सभी Jharkhand आंदोलनकारियों के पेंशन भुगतान जल्द से जल्द किया जाए। उन्होंने मंगलवार को एक प्रेस बयान जारी करते हुए कहा है कि गृह विभाग का संकल्प संख्या उन्नीस सौ अड़तीस बाई बीस बाई चार बाई दो हज़ार इक्कीस के द्वारा Jharkhand आंदोलनकारियों के पेंशन राशि में बढ़ोतरी व संशोधन किया गया। धनबाद एसएसपी करा रहे कोयले का अवैध खनन, सीता सोरेन। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक सीता सोरेन ने अपनी ही सरकार के अधिकारियों के कामकाज और रवैया पर सवाल उठाया है। मंगलवार को उन्होंने आरोप लगाया है कि धनबाद के वरीय पुलिस अधीक्षक कोयला का अवैध खनन और परिवहन करा रहे हैं। इससे प्रतिदिन करोड़ों रुपए के राजस्व का नुकसान हो रहा है। सीता सोरेन के मुताबिक धनबाद के वरीय पुलिस अधीक्षक की मौन सहमति और अप्रत्यक्ष रूप से समर्थन के कारण जिले में कोयले का अवैध खनन और परिवहन धड़ल्ले से हो रहा है। तीन माह में नियुक्त होंगे JET chairman. Jharkhand high court के जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने एक मामले में सुनवाई करते हुए जेट के चेयरमैन की नियुक्ति नहीं होने पर नाराजगी जताई। अदालत ने सरकार को तीन माह में चेयरमैन और सदस्यों की नियुक्ति करने का निर्देश दिया। अदालत ने कहा है कि जेट में चेयरमैन की नियुक्ति नहीं होने की वजह से निजी स्कूलों के शिक्षकों की परेशानी बढ़ गई है। हाई कोर्ट पर बेवजह मुकदमों का बोझ बढ़ रहा है। इलाज के लिए लालू यादव जाएँगे सिंगापुर। चारा घोटाला के पाँच मामलों में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद किडनी के इलाज के लिए देश से बाहर सिंगापुर जाएँगे। इसके लिए उनकी ओर से सीबीआई की विशेष अदालत में पासपोर्ट रिलीज करने के लिए आवेदन दाखिल किया गया है। आवेदन में कहा गया है कि सिंगापुर के चिकित्सकों ने उन्हें 24 सितंबर को अपॉइंटमेंट की तिथि दी है। सिंगापुर जाने के लिए पासपोर्ट अदालत से जारी कराना होगा। जमानत दिए जाने के दौरान हाई कोर्ट के आदेश पर उनका पासपोर्ट सीबीआई कोर्ट में जमा है।
पलामू अंचल कार्यालय में एसीबी का छापा। Jharkhand के पलामू जिले के चैनपुर अंचल कार्यालय में मंगलवार को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की प्रमंडलीय टीम ने छापेमारी की। इस दौरान अंचल कार्यालय परिसर में राजस्व उप निरीक्षक कन्हाई राम और उनके सहयोगी शिवशंकर चौरसिया रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किए गए। दोनों को गिरफ्तार करने के बाद एसीबी की टीम उन्हें अपने साथ पूछताछ के लिए ले गई। कानूनी प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद दोनों को जेल भेज दिया जाएगा। Jharkhand खेल नीति लॉन्च, खिलाड़ियों को छह हजार छात्रवृत्ति, दस हजार पेंशन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को खेल नीति 2022 का लोकार्पण किया। नई खेल नीति वर्ष पाँच साल के लिए लागू होगी। इससे पहले राज्य में वर्ष 2007 में लागू हुई थी। नई नीति में खिलाड़ियों को छह हजार रुपये तक की छात्रवृत्ति, पूर्व खिलाड़ियों को दस हजार रुपये तक का मासिक पेंशन, खेल प्रशिक्षकों को दस लाख रुपए तक की समान राशि का प्राविधान किया गया है। राज्य में खिलाड़ियों के लिए जयपाल सिंह मुंडा खेल पुरस्कार तथा खेल प्रशिक्षकों के लिए Jharkhand खेल पुरस्कार योजना की शुरुआत होगी। Jharkhand में इंजीनियर से भी ठगी कर रहे साइबर ठग। जामताड़ा सरखेल डीह मोहल्ला स्थित टीचर्स कॉलोनी निवासी सॉफ्टवेयर इंजीनियर कुंदन झा से साइबर ठगों ने तीन लाख रुपए ठग लिए हैं। रविवार देर शाम इंजीनियर ने जामताड़ा साइबर थाने में इसकी शिकायत दर्ज कराई है। अपनी शिकायत में झा ने बताया है कि साइबर ठग उसके इंस्टाग्राम अकाउंट पर घर बैठे ऑनलाइन पैसे का निवेश कर बेहतर रिटर्न पाने की तकनीक की जानकारी दी। ठगों ने उन्हें थॉमस कुक प्राइवेट कंपनी के नाम पर बेहतर ग्रोथ और रिटर्न का इन्वेस्टमेंट प्लान इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया। फिर दस हज़ार रुपये की राशि निवेश करने को कहा। ठगों के भेजे लिंक पर इंजीनियर ने अपने बैंक खाते से दस हज़ार रुपये निवेश के नाम पर ट्रांसफर कर दिया। झांसे में लेने के लिए साथियों ने पीड़ितों के खाते में कुछ ही देर में पंद्रह हज़ार रुपये जमा भी कर दिए। पाकुड़ की बेटी ने पटना में जीता रजत पदक। पटना के पाटलिपुत्र स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में आयोजित तैंतीसवीं पूर्वी क्षेत्र जूनियर राष्ट्रीय एथलेटिक्स प्रतियोगिता में पाकुड़ की बेटी फूल कुमार ने रजत पदक जीती है। वह Jharkhand की एथलेटिक्स टीम की ओर से खेल रही थी। उन्होंने अंडर 20 बालिका वर्ग में चार गुना चार सौ रिले में द्वितीय स्थान प्राप्त किया था। पटना में दो दिन 10 व 12 सितंबर तक प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। इस प्रतियोगिता में Jharkhand टीम ने तीन दिनों में कुल इकसठ पदक जीते। Jharkhand टीम ओवरऑल चैंपियन बनी।
Jharkhand में दस हजार शिक्षक कर रहे आंदोलन की तैयारी। मुख्यमंत्री सचिवालय के निर्देश के बावजूद Jharkhand में वित्त रहित शिक्षा नीति समाप्त कर नियमावली बनाने की दिशा में अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। नियमावली नहीं बनने से वित्त रहित संस्थानों के लगभग दस हजार शिक्षक व कर्मचारी में रोष व्याप्त है। विगत 20 से 25 वर्षों से शिक्षक व कर्मचारी बिना वेतन के ही काम कर रहे हैं। इनके सामने भूखमरी की स्थिति आ गई है। कोरोना काल में इनकी आर्थिक स्थिति और भी काफ़ी खराब हो गई। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव ने 11 अक्टूबर 2021 को कार्मिक विभाग को पत्र लिखा था। यह पत्र वित्त रहित शिक्षा नीति समाप्त कर नियमावली बनाकर वित्त रहित शिक्षक और कर्मचारियों की सेवा सरकारी संवर्ग में करते हुए वेतनमान देने के संबंध में था। वन उत्पाद से कमाई बढ़ाने के लिए Ranchi में ट्रेनिंग। भारत की बड़ी आबादी जंगलों में रहती है। करीब 10 करोड़ लोगों को जंगल से आजीविका मिलती है। जंगल को सुरक्षित रखते हुए किस तरह से जंगलों के आसपास रहने वाले लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाया जा सकता है, उसके बारे में देश के एक दर्जन राज्यों के वन सेवा के पंद्रह अधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। 12 सितंबर को शुरू हुआ यह प्रशिक्षण कार्यक्रम 16 सितंबर तक चलेगा। वन उत्पादकता संस्थान Ranchi की ओर से वन सीमांत गांवों में आजीविका संवर्धन की रणनीतियां विषय पर आयोजित प्रशिक्षण कार्यक्रम में Jharkhand के वन विभाग के अधिकारी उन्हें बता रहे हैं कि जंगल के आसपास के गांवों के लोगों की आजीविका को कैसे बढ़ाया जा सके। स्थानीय नीति को लेकर 25 सितंबर से आजसू का अभियान। Jharkhand में स्थानीयता का मुद्दा एक बार फिर गर्मा गया है। इस बार आजसू ने स्थानीय नीति को जल्द लागू करने की मांग राज्य सरकार से की है। इस मुद्दे पर आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने कहा है कि राज्य सरकार भ्रम न फैलाए, राज्य सरकार खतियान आधारित स्थानीय नीति को जल्द लागू करे। पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए आजसू सुप्रीमो सह राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुदेश महतो ने कहा है कि अगर जनभावना के अनुरूप स्थानीय नीति लागू करने पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गंभीर है तो सदन में कहे अनुसार उसे लागू करे। सरना कोड को लेकर राष्ट्रपति से मिलेंगे सुदेश महतो। सुदेश महतो ने कहा है कि जनगणना कॉलम में आदिवासियों के लिए जगह सुनिश्चित करने के लिए सरना कोड लागू करने की मांग भी आजसू की तरफ से लंबे समय से की जा रही है। सदन से लेकर सड़क तक पार्टी के दिवंगत विधायक कमल किशोर भगत इसे उठाते रहे। पार्टी ने निर्णय लिया है कि एक प्रतिनिधिमंडल इस मुद्दे पर देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलकर उनका ध्यान दिलाएंगे। सुदेश महतो ने खेल नीति पर सवाल उठाते हुए कहा है कि नीति लागू करने से पहले नीयत स्पष्ट होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि सरकार का मुख्य केंद्र बिंदु इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित करना होना चाहिए। राज्य में खेल को लेकर बहुत संभावनाएं हैं।
Jharkhand में स्वीकृत बानवे एकलव्य विद्यालय में से सात में ही शुरू हो सकी पढ़ाई। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय जनजातीय समुदाय के विद्यार्थियों के लिए केंद्र संपोषित योजना है। इस विद्यालय में पढ़ने वाले हर बच्चे पर सरकार सालाना एक पॉइंट जीरो नौ लाख रुपए खर्च करती है। Jharkhand में बानवे एकलव्य विद्यालय स्वीकृत हैं, लेकिन इनमें से अब तक केवल सात विद्यालयों में ही पढ़ाई हो रही है। इन सातों विद्यालय में कुल 480 छात्र बल स्वीकृत हैं। धन्यवाद।
यदि।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.